एक अच्छे घर का सपना आखिर कोन नहीं अचाता नमस्कार दोस्तों एक बार फिर आपकी नीशा हाजीर है आपी के अपने यूट्यूब चैनल सबसे पहले हम देखेंगे अलिवेशन लूप तो देख सकते हैं दोस्तों एलिवेशन बहुत ही खुपसूरत आज के हाउस का रहने वाला है टैक्शर वो किया गया है यानि कि फ्यूचर वैदर में कभी भी कुछ भी खराब नहीं होने वाला है तो देखा अपने फ्रंट इतना खुपसूरत है तो अंदर से हाउस कितना खुपसूरत बना होगा तो बिलकुल अभी हम थोड़ी देर में यूदर चलने वाले हैं दोस्तों काफी रिजिदेंशाल आज का एरिया रहने वाले हैं जैसा कि आप देख सकते हैं प्रापर डव लब आपका एरिया रहने वाला है प्रापर लोकेशन के अगर हम बात करेंगे तो सुशान City First में आज का house रहने वाला है दोस्तो पार्किंग एरिया काफी अच्छ आपको मिल रहा है Easily यहाँ पर आज आएक आपका टूबिलल एंड इस तरफ आपको एक छोटी लोबी मिल जाती है Entry की बात करेंगे Dual entry आपके house की रहने वाली है यह जो आप एंटरी देख रहे हैं यह डारेक्ट आपको ले जाएगे आपके गैस रूम में अभी हम डारेक्ट चलते हैं आपके लिविंग एरिया में यहाँ पर आज आता है आपका water tank provision electric junction भी आपको यहाँ पर दिया गया है stairs आपको बाहर से मिल रही है जो कि ले जाएगी आपको आपके first floor पर आपका third bedroom first floor पर रहने वाला है जो कि हम थोड़ी देर में देखने वाला है आचाये बातचित करते करते अभी हम बहुत चुके हैं आपके living area में बहुत ही अच्छी space के साथ दोस्तों आपको living area मिल रहा है यहाँ पर easily आप L-shape में 5-6 sitter sofa place कर सकते हैं beautiful सी center table के साथ देख सकते हैं wall जो है आपका बहुत ही beautiful सा paint इस पर किया गया है यहाँ पर wall self भी आपको मिल जाते हैं fall ceiling में देख सकते हैं दोस्तों कुछ different concept के साथ fall ceiling आपको मिल रही है जिसमें paint जो किया गया है वागई बहुत ही प्यारा किया गया है यहाँ पर LED पैनल मिल जाता है थूदा small है लेकिन बहुत ही प्यारा आपकर हैने वाला है इसी के जो space में यहाँ पर आजाएगा आपका wall basin area wall basin आपको provide करवा कर दिया जाएगा तो आप बिल्कुल भी tension ना ले दोस्तों यहाँ पर आपको common washroom मिल जाता है और बहुत ही अच्छे space के साथ रहने वाला है अब हम देख लेते हैं आपका kitchen आजाएए यह देखें यह है आज के house का kitchen देख पा रहे हैं बहुत ही अच्छे space मिल रहा है L-shape के साथ में working station मिल रहा है और यहाँ पर ventilation के लिए proper window दी गई है आपको आप देख सकते हैं और नीचे drawers भी आपको काफी सारे मिल जाते हैं तो दोस्तों अपना kitchen बहुत ही प्यारा लगा मुझे और यह है आपका fast bedroom यह देखें बहुत ही अच्छे space के साथ मिल रहे हैं यहाँ पर भी paint किया गया है false ceiling में भी same paint आपको मिल जाता है और यहाँ पर backyard भी दिया गया है proper ventilation बना रहेगा tap के लिए आपको option मिल जाता है आप चाहे तो यहाँ पर अपनी small washing machine भी place कर सकते हैं wardrobe भी आपको यहाँ पर provide करवा के दी गई है जैसा कि आप देख पा रहे हैं आज यह देखते हैं आपका second bedroom second bedroom को gas room के purpose से यूज कर सकते हैं हाँ आप तो समझे गए होंगे लेकिन एक बार फिर्टे दोहरा देती हूं कि यहाँ पर आपको dual entry मिल रही है तो easily इसे आप gas room purpose से यूज कर सकते हैं यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर भी different paint गया गया है color combination तो वाकई बहुत ही ज्यादा खुबसूरत है fall ceiling में देख लीचे दोस्तो fall ceiling different concept के साथ cop lights के साथ आपको मिल रही है यहाँ पर आपको full size की wardrobe मिल रही है window दी गई है जो कि बाहर के तरफ खुल रही है proper ventilation बना रहेगा आपके gas room में attached washroom भी मिल जाता है आपको gas टाएंगे उनको washroom यूज करना होगा तो easily washroom को use कर पाएंगे आपके bedroom में जाने के बजाए आजाए तो ये तो हम कर चुके हैं आपके ground floor का टूर अरे आगए इतनी जिल्दी है आप तो आजाए देख लेते हैं आपका third bedroom तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आजाएगे आपकी terrace देख सकते हैं फ्लॉरिंग में काफी खुबसरा tiles आपको मिल जाती है यहाँ पर आपको common washroom भी दिया गया है देख सकते हैं आप देख लिजे दोस्तों western seat के साथ आपको washroom मिल जाता है tiles को work भी बहुत ही प्यारा किया गया है अब हम देखते हैं third bedroom यह देखें यह है आपको third bedroom यहाँ पर भी yellow color के साथ में आपको texture work मिल रहा है और आपको इसी के लिए separate point भी मिल जाता है आपके तीनों bedroom में आपको इसी के लिए separate point मिल रहा है wardrobe भी दी गई है टॉप तक आज यह यह balcony देख लेते हैं यह देखें आप बहुत थी अच्छी space के साथ आपको balcony मिल रही है उपर से covered भी रहने वाले जिसमें cop lights और बहुत ही अच्छी false ceiling का use किया गया है अब हम finally गड़ चुके हैं आपके घर का टूर अब हम बात करेंगे price की price की बात करने से पहले हाँ आप त चैनल को subscribe नीक है तो जल्दी से जाके चैनल को subscribe कर ले and also press the bell icon उसको तो बिल्कुल भी ना भूले उससे क्या रहेगा कि आपको हमारे नई नई वीडियो की notifications time पर मिलती रहेगी अब हम कर लेते हैं price की बात जेडी अपरूट property 84 गजने बनी हुई है आप भी idea लगाए लेकिन मैं बताई देती हूँ 42 लेक्स में यार 42 लेक्स में आपको ये house मिले वाला है वो भी 3BS के जेडी अपरूट तो देर के इस बात की है number तो screen पर दिखे रहे होंगे phone उठा कर निशा को call करे और आ जाए side digit क के लिए तब तक के लिए thank you so much जय हिंद जय वारत